से इसको रोक दिया, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग इसके अंदर वायर लगाए हैं और वैसे ही आपको वायर लगाना जैसे बिल्कुल आसानी से आ चुका है और हमारा एकदम यहाँ पर ओल्ड।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं तो राज electrician. सो गाइस, तो आज किस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि आपको samarsebal का पैनल कैसे फिटिंग करना है, उसको कैसे लगाना है और उसका कनेक्शन कैसे करना है। तो आज किस वीडियो में हम आप लोगों को बिल्कुल आसान तरीका बताने वाले हैं जिसके माध्यम से आप लोग अपने हाथ से samarsebal panel को फिटिंग कर सकते हैं, उसको लगा सकते हैं। आपको किसी भी electrician को बुलाने की जरूरत नहीं है, बस आप लोगों को इस वीडियो को देखने की जरूरत है। तो प्लीज़ हमारी वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, क्योंकि आप लोगों को ऐसे electrician वीडियो मिलते रहेंगे। चलिए गाइस, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक samarsebal का पैनल रखा हुआ है, जो कि आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि आपको इसका कनेक्शन कैसे करना है, इसको अपने घर पर कैसे फिटिंग करना है, इसको कैसे लगाना है और इसके कनेक्शन कैसे करना है। आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाले हैं और आपको इसे कौन सी कंपनी का लेना है और ये आपको कितने प्राइस में मिलेगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, ठीक है। और आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारा ABT company का samarsebal का पैनल है, जो कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर samarsebal box लिखा हुआ है और यहाँ पर कुछ इस प्रकार का यहाँ पर इंटरफेस बना हुआ है, ठीक है। अभी आपको लोगों को इसका MRP बताते हैं कि ये हमको कितने प्राइस में मिला है और ये कितने प्राइस तक आता है, ठीक है। ये, ये, ये हमारा samarsebal का बॉक्स जो है सबसे सस्ता वाला है, इससे अच्छा वाला भी आता है और इससे अच्छा वाला भी आता है, ठीक है। आपका जैसा बजट हो आप लोग अपने हिसाब से ले सकते हैं, बट ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। बस इसमें हमारा दो स्विच लगा होगा और यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है, यहाँ पर कुछ लिखा नहीं हुआ है। और ये हमारा डेढ़ एच पी की मोटर के लिए पैनल है, ठीक है, मतलब एक पॉइंट फाइव एच पी की मोटर का ये पैनल है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और इसका मॉडल यहाँ पर जो है लिखा MCB लिखा हुआ है और यहाँ, यहाँ पर इसका लिखा भी हुआ है, यह डेढ़ एच पी की मोटर के लिए हमारा पैनल है, ठीक है। और यहाँ पर इसका MRP आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर इसका MRP यहाँ पर पाँच सौ पच्चीस रुपये लिखा हुआ है, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई लिखा हुआ है। ये मुझे सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपये में ये पैनल मिला हुआ है, जो कि आप लोग इसको ले सकते हैं, ठीक है। ये आपको मार्केट में साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये के बीच में मिल सकता है। और यहाँ पर इस पैनल के ऊपर आप लोग देख सकते हैं, ये हमारा पैनल कुछ इस प्रकार का होता है, जो कि samarsebal का पैनल है और इससे लोग जो स्टार्टर भी बोलते हैं, स्टार्टर लोग इसे बोलते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वरुणा कंपनी का ये हमारा पैनल यहाँ पर लिखा, यहाँ पर वरुणा लिखा हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये हमारा वोल्टेज मीटर है। यहाँ पर हम जो है ये जो ये जो रेड कलर का बटन लगा हुआ है, इसको अगर हम प्रेस करेंगे तो हम यहाँ पर अपने इस बॉक्स में देखेंगे कि हमारे कितने वोल्टेज लाइट आ रही है, ठीक है। और उसके बाद एक यहाँ पर नीचे एम्पियर मीटर लगा हुआ है और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमको एक रीसेट का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि हम इसको रीसेट कर सकते हैं। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो आप लोग इस बटन को प्रेस करके इसको रीसेट कर सकते हैं। और यहाँ पर हमको एक ऑन ऑफ का स्विच मिल जाता है, जो कि आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको फटाफट से लगाते और, और, और आप लोगों को बताते हैं कि इसका आपको कनेक्शन कैसे करना है और इसके अंदर का आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें लगी होती हैं जिसके कारण ये हमारा samarsebal चलता है और कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होता, ठीक है।
चलिए आपको इसके अंदर का इंटरफेस दिखाते हैं, फिर आपको कनेक्शन करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमने इसको बॉक्स को यहाँ पर दीवार में लगा दिया है। एक हमने यहाँ पर पेंच लगा दिया, पेंच के सहायता से इसको रोक दिया, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग इसके अंदर का इंटरफेस देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ इस प्रकार इसके कनेक्शन हो जाते हैं। अगर आप लोग इसका कनेक्शन करना आपको नहीं पता है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको अच्छे से समझाएंगे कि आपको इस, इस पैनल का आपको कनेक्शन कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मीटर लगा हुआ है, स्विच लगा हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसके यहाँ पर कैपेसिटर लगा हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा साइज़ का कैपेसिटर है, ठीक है। और यहाँ इसके नीचे अभी आप लोग को दिखाते हैं, यहाँ जो कि हमको इसके सारे कनेक्शन करना होगा samarsebal के वायर के, और जो हमारे फेस लाइन आएगा उसका कनेक्शन करना होगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के यहाँ पर बना हुआ है। और यहाँ पर बहुत सारे लोग, लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर एक भी बार उल्टा सीधा हो जाता है तो हमारा मोटर जल जाता है, ठीक है। और यहाँ पर वैसे डायग्राम बना होता है, फेज लाइन और जेड येलो ब्लू वायर लिखा हुआ भी है, तो आप लोग इसके माध्यम से कनेक्शन आपको कर सकते हैं। अगर आपको इसमें नहीं पता है तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और ये हमारे मोटर के वायर हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग वायर को उल्टा सीधा लगा देते तो तो हमारा मोटर जल जाता है, ठीक है। और ये जो आप लोग दो वायर देख रहे हैं ये हमारे फेज और लाइन के वायर है, ठीक है, जिसमें हमारा ब्लैक टेप लगा हुआ है। ये हमारा ये हमारा जो है न्यूट्रल का वायर है, जिसमें हमारा टेप नहीं लगा वो हमारा लाइन का वायर है, ठीक है। यहाँ पर phase line Z yellow blue, ठीक है, ये तीन वायर हमारे मोटर के हो जाएंगे। और जो हमारा फेज लाइन है वो हमारा हो जाएगा फेज और न्यूट्रल जो हमारा वायर है वो हमारा हो जाएगा जो हमारे बिजली से वायर आए हों, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर बिल्कुल आसानी से हमने सभी वायर को लगा दिया है। अब क्या करेंगे, इसको फटाफट से एकदम अच्छे से फुल टाइट करेंगे, ठीक है। इसको ज़रा से भी आपको ढीला नहीं छोड़ना, जो भी वायर हमारे लगे हुए हैं, ताकि अगर आप लोग ढीला छोड़ देंगे तो हमारे सारे वायर जो निकल भी सकते हैं। तो यहाँ पर इसको हम एकदम अच्छे से फुल टाइट कर देंगे जितने भी हमने यहाँ पर वायर लगाए हैं। और वैसे ही आपको वायर लगाना है जैसे यहाँ पर डायग्राम बना हुआ है, यहाँ पर सारा जानकारी लिखा भी हुआ है, phase line neutral red blue yellow, ठीक है, सारा यहाँ पर लिखा हुआ है। बस आपको उसी हिसाब से कनेक्शन करना है, ठीक है। वैसे इस पैनल की वायरिंग करना आप लोग को सिखाएंगे कि आपको इसकी वायरिंग कैसे करना है, वो वीडियो हम बाद में डालेंगे ताकि जिन लोगों को नहीं पता वो लोग वायरिंग भी कर सकें, ठीक है। यहाँ पर सारा कनेक्शन हमारा बिल्कुल आसानी से हो, हो चुका है। बस इसमें अब हमको ये करना है कि इसमें हमको लाइट ऑन करना है, बस उसके बाद हमारा ये मोटर चालू हो जाएगा, ठीक है। एक बार आपको फिर से हम कनेक्शन सारे दिखा देते हैं कि जहाँ पर हमने वायर आपको दिखाए थे वैसे हमारे वायर इसमें लगे हुए हैं कि नहीं लगे हुए हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सारा पैनल कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पर आप लोग वायर देख सकते हैं, सबसे पहले हमारा फेज का वायर लगा हुआ है, फिर न्यूट्रल का वायर लगा हुआ है, उसके बाद जेड वाला वायर लगा हुआ है, उसके बाद येलो वाला, उसके बाद ब्लू वाला, ठीक है। जो थ्री वायर है ये हमारे मोटर के वायर हैं, रेड येलो ब्लू। और जो फेज और लाइन जो, जो हमारे जो हमारे ग्रीन वाले वायर हैं वो हमारे जो है लाइन के वायर हैं जो हमारे बिजली से आए हुए, ठीक है। तो यहाँ पर सारे कनेक्शन हमने बिल्कुल आसानी से इसमें कर दिए, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं है। अब चलिए फटाफट से इसमें हम जो लाइन को चालू करते हैं और देखते हैं कि हमारा मोटर पानी देता है कि नहीं देता।
अच्छे से वर्क करता है कि नहीं करता है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमारे इसमें लाइन बिल्कुल आसानी से आ चुका है और हमारा एकदम यहाँ पर वोल्टेज भी अभी बताया गया यहाँ पर रीसेट के बटन है। जैसे वोल्टेज वाले बटन में प्रेस करते हैं तैसे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा 200 वोल्टेज लाइट आ रहा है बिल्कुल आसानी से आप लोग देख सकते हैं और अच्छे से हमारा ये वर्क करने लगा और हमारा एकदम अच्छे से पानी देने लगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी आपको दिखाते हैं अच्छे से हमारा पानी देने लगा। और आप लोग इसका कनेक्शन ऐसे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम कोई भी क्वेश्चन आपके मन में हो तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अभी यहाँ पर हमारा इसका जो पानी देने लगा है, आप लोग देखते हैं हमारा अच्छे से मोटर यहाँ पर पानी देने लगा है, ठीक है। तो अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, क्योंकि आप लोग को ऐसे electrician वीडियो मिलती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद।